सो गाइस मैंने ये हाफ़ कप जितने ओल्ड फैशन रोल्ड ओट्स ले लिए हैं और अब मैं इसमें हाफ़ कप जितना ही पानी डाला है और अब हम इसको रेस्ट करने के लिए रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। अब 15 से 20 मिनट हो गए हैं और मैं ये ओट्स का पानी अलग कर दूँगी। हमें पानी की ज़रूरत नहीं है तो इसको फेंक देंगे हम। अब ये मैंने मिक्सर ग्राइंडर में एक गिलास जितना दूध ले लिया है और अब मैं इसमें हमारे भीगे हुए ओट्स ऐड कर दूँगी। अब ओट्स ऐड करने के बाद मैं इसमें ये अनस्वीटेंड कोको पाउडर ऐड कर रही हूँ। ये मैंने वन एंड हाफ़ टेबल स्पून जितना लिया है। आप इसको कम भी कर सकते हैं और बढ़ा भी सकते हैं। अब मैं इसमें ये चॉकलेटी पीनट बटर ऐड कर रही हूँ। ये मैंने घर पर ही बनाया। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अब मैं इसमें ये ऐड कर दूँगी। अब पीनट बटर ऐड करने के बाद मैं इसमें ये टू टेबल स्पून जितना हनी ले रही हूँ। आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, कम भी ले सकते हैं। अब हनी ऐड करने के बाद मैं इन सारी चीज़ों को अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी, अच्छे से स्मूदी बना लूँगी। अब मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से ब्लेंड कर लिया है और अब मैं इसको अच्छे से पोर कर लूँगी। सो गाइस अब हमारी हेल्दी सी डिलीशियस सी चॉकलेटी पीनट बटर ओट्स स्मूदी बनकर तैयार है और इस रेसिपी में मैंने जो भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए उसका आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।